हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam with me में। आज यहाँ पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं रेलवे से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट अपडेट के साथ। तो देखिए, आपको जैसे पूर्वज जानकारी दिया जा चुका है कि रेलवे की जो परीक्षा की तिथि है वो घोषित कर दी गई है। जो परीक्षा की तिथि है वो 15 दिसंबर से इसके जो एग्ज़ाम है वो शुरू होने वाले हैं पीयूष गोयल के द्वारा, जो कि रेलवे मिनिस्टर हैं इनके द्वारा, और जो रेलवे के सीईओ हैं यानी कि chief executive officer Vinod Kumar Yadav ji, उनके द्वारा भी यहाँ पर जो डेट की घोषणा कर दी गई है पंद्रह दिसंबर से। जैसा कि पहले रेलवे में यहाँ पर अभी पहले चेयरमैन का पद होता था, लेकिन अब जो है सीईओ का पद होता है। जैसे कि प्राइवेट कंपनियों में सीईओ का पद होता है, उसी टाइप से अब देखिए रेलवे में भी सीईओ के पद की यहाँ पर घोषणा कर दी गई है। तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि प्राइवेट कंपनियों में ही सीईओ का पद होता है, तो रेलवे समझिए कि प्राइवेट की निजीकरण की ओर अग्रसर है। और देखिए यहाँ पर अभी फ़िलहाल इसमें सुबह ग्यारह बजे से ही, दस बजे से ही, सॉरी दस बजे से ही हैशटैग स्टाफ यूपीपीसीएल का ट्विटर ट्रेंड चल रहा है। आप उसमें प्रतिभाग करिए। अगर आप जो है नहीं कर पा रहे हैं कुछ भी ट्वीट की क्या उसमें लिखें, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ से आप जाकर जो हमने ट्वीट किया है उसको आप यहाँ से रीट्वीट कर सकते हैं। तो देखिए हम लोग यहाँ पर रेलवे की परीक्षाओं के संबंध में चर्चा कर रहे थे। तो देखिए एनटीपीसी और ग्रुप डी का यहाँ पर मामला है। एनटीपीसी आइसोलेटेड कैटेगरी और ग्रुप डी की परीक्षाओं के लिए देखिए 15 दिसंबर से यहाँ पर एग्जाम इसके शुरू होने की संभावना यहाँ पर जताई गई है। लेकिन देखिए अभी फ़िलहाल परीक्षा की अभी कोई एजेंसी तय नहीं हुई है। तो यहाँ पर देखिए जल्द ही आशा करते हैं कि एजेंसी भी यहाँ पर तय कर ली जाएगी। तो देखिए यहाँ पर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि क्या 15 दिसंबर से यहाँ पर एग्जाम शुरू हो पाएगा, हाँ या नहीं। अपना कमेंट बॉक्स में राय ज़रूर देवें। तो चलिए शुरू करते हैं, पूरा बेसिक जानकारी आपके समक्ष शेयर करते हैं। यहाँ पर देखिए जो परीक्षाओं की तिथि की यहाँ पर घोषित कर दी गई है, लेकिन रेलवे ने अभी तक देखिए परीक्षा के लिए कोई भी एजेंसी की नियुक्ति यहाँ पर नहीं की है। देखिए एनटीपीसी आइसोलेटेड कैटेगरी और ग्रुप डी का यहाँ पर यह मामला है। देखिए अगर आपको यूट्यूब पे सर्च करेंगे हैशटैग EXAMWITHME, आप हमारे चैनल को यहाँ से सर्च कर सकते हैं hashtag exam with me on YouTube पे। तो देखिए यहाँ पर रेलवे की ओर से एनटीपीसी आइसोलेटेड कैटेगरी और ग्रुप डी की परीक्षाएं यहाँ पर देखिए 15 दिसंबर से आयोजित किए जाने के लिए घोषणा कर दी गई है, लेकिन अब तक इन परीक्षाओं के लिए एजेंसी की नियुक्ति नहीं की जा सकी है। लेकिन अभ्यर्थियों की परीक्षा के यहाँ पर तिथियों का इंतजार है। माना जा रहा है कि पहले यहाँ पर आइसोलेटेड कैटेगरी के पदों के लिए यहाँ पर परीक्षा होगी, क्योंकि इसमें कैंडिडेट कम है। देखिए अधिकारियों के अनुसार आइसोलेटेड कैटेगरी के एक हज़ार छः सौ तिरसठ यहाँ पर पदों के लिए देश भर से रेलवे को एक लाख दो हज़ार नौ सौ चालीस आवेदन प्राप्त हुए हैं, जो कि संख्या रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी के सापेक्ष काफ़ी कम है। तो संभवतः यही एग्जाम सबसे पहले कराया जा सकता है, क्योंकि इसमें अभी यहाँ पर एजेंसी की एजेंसी तय होगा, उसके बाद जो है यहाँ पर काफ़ी संख्या कम है यहाँ पर जो भी ग्रुप डी और एनटीपीसी के सापेक्ष, तो यहाँ पर इसका एग्जाम सबसे पहले यहाँ पर कराने की उम्मीद जताई जा रही है। तो देखिए ऐसे में इतनी जल्दी में केवल यही परीक्षा कराई जा सकती है। परीक्षाओं की संख्या कम होने के कारण रेलवे को देखिए यहाँ पर इंतजाम करने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। एनटीपीसी की परीक्षाएं आयोजित कराने में यहाँ पर फिलहाल समय लगेगा। इसके लिए रेलवे की ओर से परीक्षा एजेंसी नियुक्त यहाँ पर करने की प्रक्रिया फिलहाल आगे बढ़ा दी गई है। अब बीडिंग की जो प्रक्रिया है वो सात सितंबर से बढ़ाकर 21 सितंबर यहाँ पर कर दिया गया है। वहीं देखिए बीडिंग की क्लोजिंग डेट को 21 सितंबर से बढ़ाकर 5 अक्टूबर कर दिया गया है। यानी कि देखिए पूरी प्रक्रिया जो यहाँ पर टेंडर की पूरी प्रक्रिया है उसको देखिए 15 दिन आगे यहाँ पर खिसका दिया गया है। ऐसे में एनटीपीसी की परीक्षा में यहाँ पर समय लगने की उम्मीद जताई जा रही है। तो देखिए यहाँ पर तीनों के लिए एजेंसी यहाँ पर अभी फ़िलहाल में नहीं है। यहाँ पर देखिए रेलवे की ओर से अब तक आइसोलेटेड कैटेगरी और एनटीपीसी की परीक्षाओं के लिए परीक्षा एजेंसी ही फाइनल नहीं है। इनके लिए अभी बीडिंग और टेंडर की प्रक्रिया जो है वो अभी पूरी अभी नहीं हुई है। जबकि यहाँ पर देखिए जो ग्रुप डी की परीक्षा, जो ग्रुप डी की परीक्षा है उसको लेकर अभी तो यहाँ पर फिलहाल एजेंसी की नियुक्ति के लिए विज्ञापन ही जारी नहीं किया गया है। यानी कि देखिए एनटीपीसी और आइसोलेटेड कैटेगरी के लिए तो विज्ञापन जारी कर दिया गया है टेंडर के लिए, लेकिन यहाँ पर देखिए ग्रुप डी की परीक्षाओं के लिए अभी यहाँ पर विज्ञापन ही जारी नहीं किया गया है। यह पूरी प्रक्रिया फिलहाल शेष है, परंतु अधिकारियों के अनुसार देखिए रेलवे बोर्ड ने यदि घोषणा कर दी है तो परीक्षाएं निर्धारित समय से आयोजित की जाएंगी। यहाँ पर देखिए जो अधिकारी हैं उनके द्वारा यहाँ पर देखिए बताया गया है कि रेलवे बोर्ड ने यदि अगर घोषणा कर दी है परीक्षा तिथि की तो यहाँ पर हर हाल में एग्जाम जो है उसी डेट पर होने वाला है। रेलवे के पास करीब तीन महीने का यहाँ पर देखिए इसमें समय है। इसमें शेष सभी प्रक्रियाओं को पूरा कर लिया जाएगा। रेलवे की ओर से परीक्षा पूर्व तैयारियों के तहत परीक्षा केंद्रों का चयन और परीक्षाओं को बुलाने, यहाँ पर परीक्षार्थियों को बुलाने की कार्ययोजना तैयार की जा रही है। तो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बतावें कि क्या एग्ज़ाम जो है सही समय पे हो पाएगा अथवा नहीं। जो इनकी 15 दिसंबर से स्टार्टिंग है एग्ज़ाम की, तो क्या इस उसमें ये एग्ज़ाम स्टार्ट कर पाएंगे अथवा नहीं, इसके संबंध में आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बतावें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पर देखिए आज दिन भर लगातार hitech staff UP PCL staff privatisation चलने वाला है ट्विटर ट्रेंड और hitech UP triple S C exam date दोनों यहाँ पर देखिए ट्विटर ट्रेंड आज टॉप पे आना चाहिए। आपसे यहाँ पर उम्मीद है 10 लाख कम से कम ट्वीट होना चाहिए। तो ऐसे ही और रेलवे से अपडेट पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। लाइक करिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.